नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम Good Morning India में। GoodMorningIndia की पहली खबर का रुख करेंगे, जो कि इस वक्त की बड़ी खबर है। Corona महामारी का विकराल रूप देश में अपना कहर लगातार बरपा रहा है। हर दिन नए मामलों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। बीते 24 घंटे में एक बार फिर Corona के मामलों ने अपने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। राज्य सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक बीते दिन कुल एक लाख इकतीस हजार से ज्यादा नए केस रिपोर्ट किए गए, जो Corona महामारी की शुरुआत से लेकर अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है और यह आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले 24 घंटे में एक लाख इकतीस हजार से ज्यादा केस आए, अस्सी आठ सौ से ज्यादा अधिक लोगों की जान चली गई, जबकि साठ हजार से ज्यादा लोग ठीक हुए हैं। अब देश में एक्टिव केस की संख्या तेजी से 10 लाख की ओर बढ़ रही है, यानी स्थिति चिंताजनक है। बात की जाए तो शुक्रवार को एक लाख इकतीस हजार केस, गुरुवार को एक लाख छब्बीस हजार केस, वहीं बीते बुधवार को एक लाख पंद्रह हजार केस सामने आए थे। मंगलवार को छियानवे हजार से ज्यादा केस आए थे, वहीं सोमवार को एक लाख केस आए थे। यानी ये पूरा हफ्ता जो है, ये जो पीक रहा है Corona का, वो हम कह सकते हैं। देश में इस वक्त सबसे बुरी हालत महाराष्ट्र की है, जहां बीते करीब 10 दिन से हर रोज पचास हजार से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। सिर्फ मुंबई में ही 9000 के करीब मामले सामने आए हैं। इसके अलावा दिल्ली में भी बीते दिन साढ़े सात हजार मामले सामने आए हैं, जिन्होंने पिछले करीब छह महीनों के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। दिल्ली महाराष्ट्र के अलावा यूपी में भी अब Corona बेकाबू हो चला है। यूपी में बीते दिन 8000 से ज्यादा केस सामने आए हैं, जो Corona महामारी की शुरुआत से अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। ऐसे में कई राज्य अपने Corona पीक को पार कर चुके हैं। महाराष्ट्र में छप्पन हजार से ज्यादा मामले, यूपी में सात हजार से ज्यादा, वहीं दिल्ली में भी सात हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। कर्नाटक में छह हजार से ज्यादा। वहीं Corona महामारी के बढ़ते प्रकोप के बीच गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की। पीएम मोदी ने यहां संकेत दिए हैं कि देशव्यापी लॉकडाउन नहीं लगेगा, यानी कि जो मिथ था बन गया था, लोग पलायन कर रहे थे, लॉकडाउन नहीं लगने वाला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ कर दिया है। लेकिन उन्होंने कहा कि राज्य नाइट कर्फ्यू लगा रहे हैं, उसका पालन होना चाहिए। पीएम मोदी ने अपील की है कि इसे Corona कर्फ्यू कहें। साथ ही पीएम मोदी ने टेस्टिंग बढ़ाने को कहा है, जिसमें आरटीपीसीआर टेस्टिंग की संख्या सत्तर फीसदी तक रखने की बात कही गई है। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने उन्नाव रेप केस के दोषी कुलदीप सिंह सेंगर की पत्नी संगीता सेंगर को जिला पंचायत चुनाव का टिकट दिया है। कुलदीप की पत्नी संगीता सेंगर अभी जिला पंचायत अध्यक्ष हैं और 2016 में निर्दलीय अध्यक्ष बनी थी। कुलदीप सेंगर बीजेपी से विधायक थे, लेकिन रेप केस में दोषी के बाद उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया था। कुलदीप सिंह सेंगर की पत्नी संगीता सेंगर को बीजेपी ने फतेहपुर चौरासी तृतीय क्षेत्र से जिला पंचायत सदस्य का प्रत्याशी बनाया है। इसके अलावा पूर्व जिला अध्यक्ष आनंद अवस्थी सरोसी प्रथम और नवाबगंज के निवर्तमान ब्लॉक प्रमुख अरुण डसा और तृतीय से भाजपा प्रत्याशी के रूप में चुनाव मैदान में होंगे। आपको बता दें कि कुलदीप सिंह सेंगर बांगरमऊ से बीजेपी के टिकट पर चार बार विधायक रह चुके हैं। साल 2017 में उन्नाव के चर्चित रेप केस में कुलदीप सिंह सेंगर को गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद उन्हें बीजेपी से अगस्त 2019 में पार्टी से निकाल दिया गया था और उसके बाद उनकी विधानसभा की सदस्यता भी समाप्त कर दी गई थी। पिछले साल कोर्ट ने कुलदीप सिंह सेंगर का रेप और अपहरण के मामले में दोषी करार देते हुए उम्र कैद की सजा सुनाई थी। वहीं रेप सर्वाइवर के पिता की पुलिस कस्टडी में हुई मौत के मामले में भी सेंगर समेत सभी दोषियों को कोर्ट ने 10 साल की सजा सुनाई थी। कोर्ट ने कहा था कि दोषी अपनी स्वाभाविक उम्र की आखिरी सांस तक जेल में ही रहेगा। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने आतंकियों की नापाक कोशिश को नाकाम कर दिया। सुरक्षा बलों ने अलग अलग दो मुठभेड़ में चार आतंकियों को मार गिराया है। जवानों ने शोपियां में तीन आतंकियों को ढेर कर दिया, वहीं त्राल में एक आतंकी को मार गिराया है। दोनों इलाकों में अभी भी कई आतंकी छिपे होने की खबर है। वहीं अब तक दोनों तरफ से लगातार गोलीबारी की जा रही है। बताया जा रहा है कि आतंकी पास के मस्जिद में छिपा गया है और वहीं से सुरक्षा बलों पर निशाना साध रहा है। पहली घटना पुलवामा से आ रही है, जहां पर त्राल इलाके में एक आतंकी मारा गया। यहीं दो से तीन आतंकी छिपे होने की खबर है। वहीं दूसरी घटना कश्मीर के शोपियां में है, जहां सेना और crpf के जवान साझा ऑपरेशन चला रहे हैं। GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newz World India के साथ।